Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपका क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ठीक है? क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो कि हम बात कर रहे हैं केमिस्ट्री, ठीक है, और आपका Bsc 2nd semester की, ठीक है, Bsc 2nd semester की। ये आपका सेकेंड यूनिट है जिसमें हम शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन की बात कर रहे हैं। इससे पहले हमने लॉन्ग आंसर क्वेश्चन टाइप को सब एक एक करके एक से आठ यूनिट तक के सभी आपके जो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है सभी हमने एक एक करके कंप्लीट कर लिए हैं। तो शॉर्ट आंसर टाइप में आज आपका थर्टीन क्वेश्चन है, ठीक है। इससे पहले हमने ट्वेल्व तक डिस्कस कर लिया। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन का, ठीक है, जो कि कह रहा है अंत्य समूह, ठीक है, अंत्य समूह मतलब एंड बिंदु, ठीक है, या एंड ग्रुप, सबसे लास्ट वाले जो ग्रुप होते हैं उनकी उनको कहते हैं अंत्य समूह या एंड बिंदु। बिंदु विश्लेषण से अमीनो अम्लों का अनुक्रम किस प्रकार ज्ञात किया जाता है, यानी कि जो आपके अमीनो अम्ल हैं उनके अंत बिंदु, ठीक है, अंत बिंदु का विश्लेषण किस प्रकार जो है किया जाता है। How the sequence of amino acids is determined by end group analysis, ठीक है, जो आपके अंत बिंदु हैं उनके विश्लेषण से अमीनो अम्ल का अनुक्रम किस प्रकार से हम ज्ञात करते हैं, ठीक है, ये आपने बताना है। आंसर की अगर हम बात कर लें तो यहाँ पर कह रहे हैं कि अंत समूह विश्लेषण द्वारा अमीनो अम्लों का अनुक्रम ज्ञात करना किस तरह से ज्ञात करते हैं। तो कह रहा है कि पेप्टाइड, क्या कह रहा है आंसर में लिखना है, पेप्टाइड क्रियात्मक अणु होते हैं। पेप्टाइड जो होते हैं वो आपके कैसे होते हैं, क्रियात्मक या फंक्शनल जो है आपके मॉलिक्यूल होते हैं, क्रियात्मक अणु होते हैं, जिनमें श्रृंखला के सिरों पर मुक्त अमीनो, ठीक है, एन एच टू तथा कार्बोक्सिलिक सी डब्ल्यू एच समूह होते हैं, ठीक है। जो आपके पेप्टाइड होते हैं वो क्रियात्मक होते हैं, उनकी सिरों पर, ठीक है, श्रृंखला के अंतिम सिरों पर हम कह सकते हैं एक क्या होता है आपका N H two amino group होता है, दूसरा आपका सी डब्ल्यू एच कार्बोक्सिलिक समूह, ये, ये दोनों ग्रुप कैसे होते, होते हैं आपके मुक्त होते हैं, ठीक है, फ्री होते हैं रिएक्शन करने के लिए। यानी कि एक जगह क्या होगा आपका एन एच टू और आपका सी एच टू और आपका सी डबल ओ एच, यहाँ सी एच टू ना होकर आपको क्या मिलेगा, आप एल्किल ग्रुप भी लगा हो सकता है, ठीक है। कह रहा है इन सिरों को क्रमशः एन तथा सी सिरा कहते हैं, ठीक है, इसको क्या कहते हैं एन सिरा और इसको क्या कहते हैं सी सिरा, क्रमशः एक को एन सिरा कहेंगे दूसरे को सी सिरा कहेंगे, ठीक है। तो दो यहाँ पर टर्म आपको मिल जाएंगे। इन सिरों की पहचान कुछ विशेष अभिकर्मकों की सहायता से कर सकते हैं। अब ये जो आपका एन सिरा है और सी सिरा है, इन्हीं को हमें क्या करना है, इन्हीं की पहचान करना है, ठीक है। तो इनकी पहचान कुछ विशेष अभिकर्मक या आपके कुछ विशेष रिएजेंट की सहायता से हम इनकी पहचान कर लेते हैं। जब किसी विशेष अभिकर्मक से क्रिया कराते हैं, किसकी, अमाइनो एसिड की, तो क्रिया कर अंकित आपका पेप्टाइड बनता है। तो क्या होगा, कार्बन एक ग्रुप, एक अमाइनो एसिड का क्या होगा, मान लो आपका NH2 group है और दूसरे अमाइनो एसिड का क्या होगा आपका सी डबल ओ एच, ठीक है। तो एक का एक अमाइनो एसिड का आपका NH2 group और दूसरे अमाइनो एसिड का आपका सी डबल ओ एच, ये दोनों आपस में रिएक्शन करते हैं तो क्या बनेगा, नाइट्रोजन और कार्बन के बीच में जो बॉन्ड बनता है, किसके बीच में, नाइट्रोजन और कार्बन के बीच में जो बॉन्ड बनता है, इसी बॉन्ड को कहते हैं पेप्टाइड बॉन्ड। क्या कहते हैं, पेप्टाइड बॉन्ड कहते हैं, ठीक है। तो क्या करता है अभी, पेप्टाइड बनाता है। क्या बन जाएगा, पेप्टाइड का फॉर्मेशन हो जाएगा। इसकी आंशिक जल अपघटन कराते हैं। अब जो आपका पेप्टाइड बन गया, इसका क्या करा देना आपको, हाइड्रोलिसिस करा देना है, ठीक है। पार्शली हाइड्रोलिसिस जब आप इसका करा दोगे तो क्या बनेगा, तो अंकित अमीनो अम्ल अलग अलग प्राप्त हो जाता है। तो आपका जो अमीनो अम्ल बना था वो कैसा हो जाएगा, दोनों अलग अलग हो जाएंगे आपके दोबारा से, ठीक है। जो आपका NH2 से हाइड्रोजन निकला था वो दोबारा से आपका NH2 में कन्वर्ट हो जाएगा, और सी डबल ओ एच ग्रुप से जो आपका OH निकला था वो दोबारा से आपका सी डबल ओ एच बन जाएगा, ठीक है। किस तरह से ये जो आपका पेप्टाइड बॉन्ड बना हुआ है इसका जल अपघटन करा दो तो एक एच यहाँ और ओ एच यहाँ, ठीक है। तो सी डबल ओ एच और आपका एन एच टू, यानी कि दोनों कैसे हो जाएंगे, अलग अलग प्राप्त हो जाएंगे। इनकी पहचान क्रोमेटोग्राफी या अन्य विधि द्वारा कर लेते हैं, ठीक है। जो आपके अमाइनो एसिड अलग अलग हैं इनकी पहचान आपने किससे करनी है, क्रोमेटोग्राफी। इस क्रिया को कई बार दोहराकर अमीनो अम्लों का क्रम ज्ञात कर लेते हैं। अब यही क्रिया आपने दो या तीन बार अधिक बार आपको दोहरानी है, फिर क्या हो जाएगा इनका क्रम, ठीक है, सीक्वेंस आपको मिल जाएगा। इसकी दो प्रकार की विधियां होती हैं, तो इसको हम ज्ञात करने की आपकी दो विधियां हैं जिनको हमने एक एक करके पढ़ना है, ठीक है। भाई दो टर्म टर्मिनल है इसमें, तो सबसे पहले एन टर्मिनल विश्लेषण विधि, ठीक है। फर्स्ट आपका क्या है, एन टर्मिनल विश्लेषण विधि। तो एन टर्मिनल मतलब जो आपका एन एच टू ग्रुप होगा उसका, उसके टर्मिनल को कहते हैं एन टर्मिनल विश्लेषण विधि, ठीक है। तो एन सिरा प्रकार की कई विधियां है, लेकिन फेर एडमैन कौन था आपका, फेर एडमैन विधि सबसे उत्तम है। इसको ज्ञात करने की कई विधियां हैं, लेकिन आपने याद रखना है कि फेर एडमैन जो विधि है वो एन टर्मिनल विश्लेषण की सबसे उत्तम विधि है। इस विधि में phenyl isothiocyanate, phenyl phenyl isothiocyanate के साथ अभिकृत कराते हैं। किसके साथ में, फिनाइल आइसोथायोसाइनेट के साथ में हम अम्ल को जो है अमाइनो एसिड को अभिकृत कराते हैं, अभिक्रिया करते हैं। यह एन सिरे से क्रिया कर उत्पाद बनाता है। किससे क्रिया करेगा ये, नाइट्रोजन वाले सिरे से, ठीक है, या अमाइनो ग्रुप से अभिक्रिया करेगा और उत्पाद बनाएगा जिसका जल अपघटित होकर फेनिल थायोहाइड्रेंट आयन बनता है। क्या बनेगा आपका, फेनिल थाइलो फेनिल थायोहाइड्रेंट आयन बनेगा जल अपघटन करने पर, या पीटीएच से कहते हैं, ठीक है।
बाकी आपके जो शेष पेप्टाइड अणु अग्र अप्रभावित रहते हैं, बकाया जो आपके और पेप्टाइड अणु होंगे वो कैसे रहेंगे, अप्रभावित, उन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। प्रथम उत्पाद की पहचान कर अमीनो अम्ल ज्ञात कर लेते हैं। अब जो आपका प्रोडक्ट बनता है उसकी पहचान करके हम देख लेते हैं कि आपका अमाइनो एसिड कौन सा है, ठीक है। इस क्रिया को कई बार दोहराकर अनुक्रम ज्ञात हो जाता है। अब ये क्रिया आपने दो या दो से अधिक बार कर लेते हैं और आपको जो है अनुक्रम या सीक्वेंस मिल जाता है, ठीक है, अमाइनो एसिड्स का। तो यहाँ पर आपका है फिनाइल आइसोथायोसाइनेट, क्या है, फिनाइल आइसोथायो फिनाइल थायोसाइनेट, ठीक है, एन सी एस, ये हो जाता है आपका थायोसाइनेट। बाकी आपका क्या है, ये जो ग्रुप आपका लगा हुआ है अमाइनो एसिड, ठीक है। अमाइनो एसिड जब सी डबल ओ एच और एन एच टू यानी कि सी डबल ओ और एन एच लिखा हो तो उसके बीच में, ठीक है, कार्बन और कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन के पड़ोस में अगर आपका एन एच लिखा हुआ है तो ये बॉन्ड आपका कैसा होगा, पी बी होगा, ठीक है, पेप्टाइड बॉन्ड। तो ये बॉन्ड जो है आपका कैसा है अभी, पेप्टाइड बॉन्ड है, कैसा है, पेप्टाइड बॉन्ड है, ठीक है। तो ये आपकी एक यूनिट ये हो जाएगी, बकाया दूसरी यूनिट आपकी ये हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर भी आपका पेप्टाइड बॉन्ड बन जाएगा। इसी तरह से ये श्रृंखला आगे चलती रहती है, ठीक है। तो फिनाइल थायोसाइनेट जब रिएक्शन करता है किससे, आपके अमाइनो एसिड से, ठीक है, या पेप्टाइड से, ठीक है। पेप्टाइड ये आपके पेप्टाइड हैं, ठीक है, ये एक से अधिक हो सकते हैं। तो इनसे जब ये रिएक्शन करता है मान लो, ठीक है, तो ग्रुप कौन सा होगा, अमाइनो एसिड या पेप्टाइड का नाइट्रोजन सिरा जो है इनसे अभिक्रिया करेगा, कौन सा, नाइट्रोजन सिरा, ठीक है। तो ये जो आपका सी एस लिखा है इसको कुछ इस तरह से लिख दो, C S double bond N single bond H five और आपका सी सिक्स। अब ये किससे रिएक्शन करेगा, आपका एन एच टू ग्रुप से, ठीक है, एन एच टू ग्रुप से रिएक्शन करेगा तो क्या होगा, इसका हाइड्रोजन, ठीक है, इससे जो आपके दो हाइड्रोजन लगे हुए हैं नाइट्रोजन से, इसका एक हाइड्रोजन जो है निकल जाएगा प्लस की फॉर्म में और इस पे नाइट्रोजन पे कैसा आ जाएगा, अब आपका प्लस का चार्ज आ जाएगा, ठीक है। अब क्या होगा, अब ये जो कार्बन और डबल कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में डबल बॉन्ड बना हुआ है, ये बॉन्ड आपका टूट जाएगा, ठीक है, ये वाला बॉन्ड आपका टूट जाएगा क्योंकि इस वाले का, इस वाले नाइट्रोजन पे कैसे आ, आ, आ गया आपका प्लस का चार्ज, तो ये वाला बॉन्ड आपका कहाँ टूट जाएगा, इधर इस वाले कार्बन की तरफ, तो कार्बन पे कैसा आ जाएगा आपका, ओ सॉरी इधर उल्टा, ठीक है, नाइट्रोजन की ओर, ये electron double bond single bond वाले इलेक्ट्रॉन आपके नाइट्रोजन की तरफ शिफ्ट हो जाएंगे, ठीक। तो नाइट्रोजन पे कैसा आ जाएगा आपका माइनस का चार्ज। तो अब कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में बॉन्ड बन जाएगा और इधर जो आपका हाइड्रोजन प्लस की फॉर्म में आया था ये आपका कहाँ चला जाएगा, नाइट्रोजन के पास में चला जाएगा, ठीक है, किसके साथ, नाइट्रोजन के साथ में। तो यहाँ कार्बन और एनएच हो जाएगा, ठीक है, कार्बन और एनएच, ये बॉन्ड आपका नया बॉन्ड बना है, ठीक है। और ये जो यहाँ से आपका NH2 से आपका हाइड्रोजन निकला था ये कहाँ आ गया आपका, नाइट्रोजन के साथ में आ गया, ठीक है। तो कहाँ आ गया, ये आपका हाइड्रोजन जो है ये आपका NH2 से आया है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या कर रहा है कि जो आपका पेप्टाइड है या अमाइनो एसिड की श्रृंखला है उस, उसका NH2 ग्रुप या एन टर्मिनल क्या कर रहा है यहाँ पर अभिक्रिया कर रहा है, ठीक है। तो ये इस तरह से आपका एक पूरी श्रृंखला जो है बन जाएगी, ठीक है। ये आपका प्रोडक्ट बनेगा। अब क्या करना है, इसका रिएक्शन जल के साथ में कर देनी है। किसके साथ में, जब इसकी रिएक्शन जल के साथ में कर देंगे तो क्या होगा, H2O के साथ रिएक्शन करने पर क्या होगा, <clears throat> इतना ये जो आपका सिरा है, देखो यहाँ पर क्या क्या लिखा हुआ, सी सिक्स एच फाइव, ठीक है, सी सिक्स एच फाइव, आगे बढ़ो क्या आ गया आपका एन एच आ गया, आगे बढ़ो क्या आ गया आपका कार्बन आ गया, ठीक है, और कार्बन से लगा हुआ क्या है आपका एस, ठीक है, सल्फर, सल्फर। थोड़ा और आगे बढ़ो के आगे आपका एन एच आ गया, ठीक है, आगे बढ़ो के आगे आपका सी एच और आर, कौन सा है, सी एच और आर ग्रुप है। थोड़ा और आगे बढ़ो क्या आ गया आपका सी डबल ओ, ठीक है, क्या आ गया आपका सी डबल ओ, यानी कि इतना जो आपका मॉलिक्यूल है, ठीक है, ये कुछ इस तरह से आपको एक चक्रीय यौगिक देगा, ठीक है, जिसे क्या कहते हैं फिनाइल थायो हाइडेंटाइन, क्या कहते हैं, ये आपका हो जाएगा phenyl, phenyl thio hydant ion, phenyl thio hydant ion ये आपका बन जाएगा, ठीक है, कौन सा, ये वाला जो है आपका फिनाइल थायो हाइडेंट आयन बन जाएगा। बचेगा क्या, इधर वाला जो आपका ग्रुप बचा हुआ है पूरा, ठीक है, ये क्या है आपके बचे हुए पेप्टाइड हैं, ठीक है, क्या है, बचे हुए पेप्टाइड हैं, ठीक है, यहाँ से इधर वाले ये आपके शेष पेप्टाइड हैं। नेक्स्ट, अब जो आपका पीटीएच बना हुआ, क्या फिनाइल थायोहाइडेंट आयन जो आपका बना हुआ है, इसकी रिएक्शन आपको किसके साथ में कर देनी है, बेरियम हाइड्रोक्साइड, और यहाँ से क्या हो जाएगा आपका एच टू ओ जो है बाहर निकल जाएगा, तो बनेगा क्या N H two C H C double O H, क्या हो गया आपका N H two C H C double O H, यानी कि ये आपका बन जाएगा एन एच टू और सी एच और सी डबल ओ एच। इसका क्या कर दो भाई, हाइड्रोलिसिस कर दो, क्या कर दो, हाइड्रोलिसिस, यानी कि जल अपघटन। तो क्या होगा, यहाँ पर आपका एक हाइड्रोजन यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, और आपका क्या आ जाएगा सी डबल ओ एच, ये सी ओ है, यहाँ पर क्या ओ एच आपका यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो ये जो है बचेगा क्या आपका, अब आपका इतना बच जाएगा, ठीक है, C six H five N H और एस, ठीक है, क्या बच जाएगा भाई सी सिक्स एच फाइव और आपका N C S, C six H five N C S, ये आपका दोबारा से बाहर निकल जाएगा जैसे हमने यूज किया था ठीक उसी तरह से। और ये जो आपका बनेगा क्या बनेगा, प्रथम अमीनो अम्ल यानी कि प्राइमरी अमाइनो एसिड जो है आपका बन जाएगा, ठीक है, इतना वाला भाग प्रथम या प्राइमरी अमाइनो एसिड ये।
प्राइमरी अमाइनो एसिड जो है आपका बन जाएगा, ठीक है। तो ये आपका हो गया। जब हमने क्या पढ़ा था, एन टर्मिनेशन पढ़ा था, क्या पढ़ा था, एन टर्मिनल विश्लेषण विधि में हमने देखा था, तो क्या मिला हमें, प्राथमिक अमीनो अम्ल मिल गया, ठीक है। नेक्स्ट दूसरा है आपका कार्बन टर्मिनल विश्लेषण, कार्बन टर्मिनल विश्लेषण यानी कि C double O H group के साथ में क्या होगा, कह रहा है कार्बन टर्मिनल विश्लेषण विधि, ठीक है, कार्बन टर्मिनल एनालिसिस। कार्बन सिरा विधियों से नाइट्रोजन सिरा विधियां उत्तम होती हैं, ठीक है। कार्बन सिरा, सिरा विश्लेषण से जो है आपकी नाइट्रोजन सिरा, जब हमने अभी ऊपर पढ़ा था, ये विधियां आपकी कैसी हैं, उत्तम है या अच्छी क्वालिटी की हैं, ठीक है, अच्छी है, ये आसानी से हो जाती है। कह रहा है इसकी भी कई विधियां हैं। अपचयन, ठीक है, रिडक्शन विधि के द्वारा अमीनो अम्लों का अनुक्रम निम्न प्रकार ज्ञात किया जाता है, ठीक है। किस विधि द्वारा, अपचयन विधि द्वारा अमीनो अम्लों का जो सीक्वेंस है उसको हम ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। किस तरह से, ये आपका मान लो एक ल-, बहुत लंबी चैन है, ये आपका क्या है, एक पूरा पेप्टाइड बना हुआ है जिसमें आपने क्या है, ठीक है, आर वन, ठीक है, C double O H, C H, N H, C O, फिर आपका क्या आ जाएगा C H, N H, C O, यानी कि यहाँ पर जो आपका एन एच सी ओ लिख रहा है, ठीक है, जहाँ आपका एन एच सी ओ लिखा हुआ है, इनमें क्या होगा आपका पेप्टाइड बॉन्ड होगा। क्या होगा आपका peptide bond, N H C O, यहाँ पर क्या होगा आपका पेप्टाइड बॉन्ड, ठीक है। कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में जो नया बॉन्ड बनेगा वो पेप्टाइड बॉन्ड होगा, ठीक है। इसी तरह से ये श्रृंखला आगे बढ़ती रहेगी। होता क्या है, ये आपका क्या हो गया, पहला अल्काइल, ये दूसरा अल्काइल, ये तीसरा अल्काइल ग्रुप, ठीक है। इसकी रिएक्शन एल्यूमिन, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ में करते हैं। किसके साथ में, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ में जब इसकी रिएक्शन करते हैं या इसका रिडक्शन करते हैं, क्या करते हैं, रिडक्शन, अपचयन करते हैं, तो ये जो आपका सी डबल एच ग्रुप होता है वो आपका C H two O H में कन्वर्ट हो जाता है। किसमें, C H two O H में कन्वर्ट हो जाएगा आपका सी डबल ओ एच, किसकी उपस्थिति में, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड की उपस्थिति में, ठीक है। तो ये सी डबल ओ एच आपका क्या हो जाएगा, C H two O H, क्या हो जाएगा, सी एच टू ओ एच। बाकी आपकी पूरी श्रृंखला सेम रहेगी, ठीक है, बाकी आपकी पूरी श्रृंखला जो है सेम रहेगी जो कि आपकी पहले लिखी हुई थी R one, R two and R three. ये आपके क्या लगे हुए हैं, एल्काइल ग्रुप लगे हुए हैं, ठीक है। अब इसका क्या कर देना आपको, हाइड्रोलिसिस, क्या करना है इसका, इसका हो जाएगा आपका हाइड्रोलिसिस, ठीक है। अभी जो आपका बना है इसका क्या कर दो भाई, हाइड्रोलिसिस, यानी कि जल अपघटन। तो जल अपघटन पर क्या होगा, ये आपका अमीनो एल्कोहल बन जाएगा। क्या बन जाएगा अभी, अमीनो एल्कोहल, यानी कि ओ एच आपका आ गया C H two C H, O H C H two और आपका सी एच, इस वाले सी एच से आपका क्या लगा हुआ है, यहाँ पर जो है आपका आर लगा हुआ है, ठीक है। सी एच टू से सी एच टू के पड़ोस वाले कार्बन से आपका आर लगा हुआ है, बाकी आपका क्या होगा एन एच टू। तो इसका क्या कर दो भाई, जल अपघटन या हाइड्रोलिसिस। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका एच ओ और इधर क्या आ जाएगा आपका एच, ठीक है। तो ये आपका सी डबल एच बन जाएगा और ये आपका एन एच से एन एच टू बन जाएगा, ठीक है। क्या बन जाएगा, एन एच से एन एच टू, और आपको ये मिल जाएगा कैसा, एक अमीनो अल्कोहल मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, अमीनो अल्कोहल। क्या है आपका ओ एच ग्रुप लगा हुआ है, इसलिए क्या हो जाएगा आपका अमीनो अल्कोहल हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, इसके बाद कह रहा है प्रथम उत्पाद अमीनो अल्कोहल को अलग कर क्रोमेटोग्राफी द्वारा पहचान कर लेते हैं। अब आपका जो प्रथम उत्पाद अमीनो अल्कोहल बना हुआ है इसको अलग करके क्या कर लेते हैं, क्रोमेटिक क्रोमेटोग्राफी द्वारा पहचान कर लेते हैं। इस क्रिया को कई बार दोहराकर अमीनो अम्लों का अनुक्रम कर लेते हैं। अब ये जो क्रिया है आपकी, इसको हम कई बार दोहराते हैं और क्या मिल जाएगा आपको, अमीनो अम्लों का अनुक्रम जो है मिल जाएगा, ठीक है। तो इसमें करना क्या आपने, ठीक है, अमाइनो एसिड या पेप्टाइड लेने हैं, ठीक है। एक जगह क्या होगा आपका, एक टर्मिनल मतलब एक बिंदु, एक अंत या एक सिरा आपका कैसा होगा, जिसका आपका सी डबल एच ग्रुप जो है पूरा लगा होगा, ठीक है। अब हमने पढ़ा था कार्बन टर्मिनल, ठीक है, कार्बन टर्मिनल विश्लेषण विधि, तो इसमें क्या होगा, इसी के साथ में सी डबल एच ग्रुप के साथ में या सी डबल एच सिरा के साथ में ही जो है रिएक्शन होनी है, ठीक है। जो भी रिएक्शन होगी वो आपकी इसी के साथ में होगी। तो पूरा हमने क्या ले लिया, पेप्टाइड ले लिया। सबसे पहले L I L I L H four, ठीक है, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, जो कि क्या कर देता है इसका अपचयन, यानी कि सी डबल ओ एच को C H two O H में कन्वर्ट कर देगा। अब इसका क्या कर देना आपको, हाइड्रोलिसिस कर देना। हाइड्रोलिसिस करने पर क्या मिलेगा आपको, यहाँ से, ठीक है, एक आपको अमाइनो एल्कोहल मिल जाएगा, ठीक है। क्या मिल जाएगा, अमाइनो एल्कोहल। अब इस अमाइनो एल्कोहल को क्या कर देना आपको, अलग कर लेना है और क्रोमेटोग्राफी द्वारा पहचान कर लेते हैं, ठीक है। इससे हमको क्या मिल जाता है, जो आपके अमाइनो एसिड है, ठीक है, इनका अनुक्रम आपको प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching and share the video.